सो हेलो बच्चों, कैसे हो आप सारे के सारे लोग? तो are you guys excited for this Diwali? अब क्या हुआ ना कि मतलब इस बार ऐसा क्या हुआ है, ये 2020 पूरा का पूरा ना ऐसा निकल गया है कि लोगों को अब एक्साइटमेंट ही खत्म हो गया है कि कोई भी चीज आ रहा है अरे ऐसे ही आ रहा है। ऐसा नहीं है यार, मतलब जब भी हार्ड टाइम चल रहा होता है ना, जब अच्छा समय नहीं चल रहा होता है, तभी तो बेटा छोटी-छोटी चीजों पर अपन को खुश रहना होता है और छोटी-छोटी चीजों पर मुस्कुराना होता है। Because जैसे जैसे आप जिंदगी में अपने आगे बढ़ते जाओगे ना, लाइफ जैसे जैसे डिफिकल्ट होती जाएगी ना, तब आपको पता चलेगा ये जो छोटी-छोटी चीजें आती हैं ना, वो जिंदगी को कितना ब्यूटीफुल बनाती हैं। So again very very welcome to everyone on Physics 101 and I am your educator Ankit Srivastava. ठीक है, कुछ लोग अंकित भैया बोलते हैं, कुछ लोग Ankit Sir बोलते हैं, अब ये तुम्हारी मर्जी है तुम कैसे बोल रहे हो, बस तुम्हारा प्यार बना रहना चाहिए जैसा मेरा प्यार बना हुआ है तुम लोगों के लिए हमेशा। और मैं आ गया हूं आज के दिन भी वही 14 तारीख को। कुछ लोग ऐसे बोल रहे होंगे क्या यार Ankit Sir एक दिन तो छोड़ दो यार, मतलब आज तो Diwali है और आप फिर भी आ गए, क्या करो यार, मतलब तुम लोग से मिले बिना ऐसा रहा नहीं जाता है, right. So again happy Diwali to every one of you. तो बेटा ये जो Diwali है ना बेटा, सुनना मेरी बात बहुत अच्छे तरीके से सुनना, ठीक है। मैं अपना कुछ एक्सपीरियंस से ही कुछ चीजें बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। जितना आता है उतना ही बताऊंगा, उससे ज्यादा तो क्या ही बात करना है, ठीक है, इतना ज्ञान है नहीं मेरे पास, ठीक है। तो बेटा जो ये Diwali है ना, इसको ऐसा बोला गया है कि ये एक प्रकाश का पर्व है। प्रकाश मतलब लाइट, पर्व मतलब फेस्टिवल। कुछ अंग्रेज होंगे यहाँ पर, ठीक है, कुछ अंग्रेज बच्चे होंगे, अब भैया अपन तो हिंदी मीडियम वाले हैं, तो हमें यही पढ़ाया गया है कि Diwali जो है ना वो प्रकाश का पर्व है। प्रकाश मतलब लाइट का फेस्टिवल। तो इसका मतलब क्या हुआ, मतलब बेसिकली हमको इससे क्या रिलेट करना है, हमको इससे क्या रिलेट करना है बेटा। जो मैं बात आगे बोलने जा रहा हूं ना, थोड़ा सा तुमको किसी को अच्छा भी लग सकता है, किसी को बुरा भी लग सकता है, बट बेटा एक बात, इस बात को अच्छे तरीके से सुनना, इस बात को बेटा बहुत अच्छी तरीके से सुनना। प्रकाश का मतलब ये नहीं होता है कि यहां पर लाइट रूम में बहुत चल रही है, this is प्रकाश। आप एक दिया जलाते हो और वहां से एक लाइट निकलती है, that is प्रकाश। आप बल्ब जलाते हो और वहां से लाइट निकलती है, that is प्रकाश। एक सूर्य से जो लाइट निकलती है, that is प्रकाश। मेरे नजर में that all things are not necessarily Prakash, ठीक है। प्रकाश क्या होता है? तुम में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे, तुम में से अगर तुम लोग यूट्यूब पे पढ़ रहे हो तो तुम में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो शायद बहुत ही पुअर और बहुत ही वीक फैमिली से बिलोंग करते होंगे। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बहुत वीक फैमिली से बिलोंग करते होंगे। बेटा तुम्हारे लिए प्रकाश क्या है पता है? तुम्हारे लिए प्रकाश क्या है पता है? तुम्हारे इस प्रकाश का फेस्टिवल कब होगा पता है? जब तुम नीट क्लियर करोगे बेटा, जब नीट 2021 का एग्जाम देने जाओगे एंड फोड़ के आ जाओगे, और जब रिजल्ट आएगा, जब सिलेक्शन होगा, एक गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, वो प्रकाश होगा तुम्हारे लिए, तुम्हारे घर के लिए वो प्रकाश होगा। तुम्हारे घर पर तुम्हारे मम्मी पापा दादा दादी भाई बहन जो भी हैं, जो एक सपना तुम्हारे थ्रू सजा के बैठे हुए हैं, जो एक सपना तुम्हारे थ्रू सजा के बैठे हुए हैं, उनके लिए वो दिन प्रकाश होगा बेटा। उस दिन एक्चुअल तुम्हारे घर पे प्रकाश आएगा। सो, बेटा द थिंग इज दैट हमें ऐसे नहीं सोचना है कि हाँ भैया लाइट जला दिया दैट इज प्रकाश और आज इंजॉय कर लिया। Look what I believe in, what I believe in, और तुमको पता है मैंने भी जब अपनी जेई की प्रिपरेशन की थी, ठीक है, तो कुछ ऐसा ही लगता था यार, हमेशा ऐसा ही फील होता था कि एक्चुअल में हमें सक्सेस तब मिलती है, एक्चुअल में हम प्रकाश को तब पा पाए जब शायद मैंने अपना जेई निकाल लिया। And same in your case बेटा, जब आप नीट 2021 क्लियर कर पाओगे और एक गवर्नमेंट कॉलेज जाओगे। देखो बेटा कितने स्टेजेस हैं, सुनना मेरी बात बेटा, तुम लोगों को बहुत बहुत क्लियर कट बातें बताता हूं, सुनना मेरी बात। हो सकता है ऐसा है, हो सकता है ऐसा तुम में से कोई बहुत गरीब हो, अगर गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिला तो तुमको बीएससी एमएससी ये सब चीजें करनी पड़ जाएंगी, कोई बी फार्मा करेगा, कोई बीए करेगा, कुछ भी करेगा। कुछ अमीर हैं जो प्राइवेट कॉलेज चले जाएंगे, बट बेटा सोचो, दोनों सोचो, जो गरीब है उसका सपना टूट गया, जो सपना टूट गया, और जो थोड़ा अमीर है बेटा उसने अपने माँ बाप का एक डेढ़ करोड़ रुपया लगवा दिया। तो बेटा द थिंग इज दैट हर बच्चे को करने के लिए बहुत कुछ है। हर बच्चा चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो कुछ भी हो बेटा, ये नीट 2020 का वन का एग्जाम, इनफैक्ट तुम्हारे पास करोड़ों की भी संपत्ति हो बेटा, the confidence which you are going to get with this exam is unbelievable. एक चीज सर्च करना आज के क्लास के बाद, ये जो अभी मैं बता रहा हूं ना, इसके बाद एक जाके सर्च करना, 2020 का जेई एडवांस का रैंक वन कौन बच्चा है, जरा सर्च करना, और वो रैंक वन निकालने के बाद कहां पढ़ रहा है, ये जरा एक बार बेटा सर्च करना, आपको पता चलेगा that guy is studying in MIT, USA में वर्ल्ड का नंबर वन कॉलेज है। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं बता दूं, वर्ल्ड का नंबर वन कॉलेज है। हर बच्चे का सपना होता है जो एक इंजीनियर होता है कि वो एमआईटी पहुंच जाए। He is studying in MIT already, उसके बावजूद उसने जेई एडवांस का पेपर दिया। मतलब समझ नहीं रहे हो तुम अभी, वो एडमिशन उसको एमआईटी में मिल गया, उसके बाद वो जेई, मतलब दुनिया के नंबर एक कॉलेज में तुम पढ़ रहे हो, still you are giving JEE advance का पेपर। क्यों दिया बेटा? Because he wanted to check himself. उसको पता है कि जो जेई का एग्जाम है वो बहुत टफ है, वो इंडिया में कॉम्पीट करना चाहता था। वो ये चेक करना चाहता था कि अगर मैं इंडिया में इतना आगे बढ़ गया, इट मींस मैं जिंदगी में बहुत आगे बढ़ सकता हूं। So this is all about your confidence. अगर पैसे की कमी है, in that case NEET is important. पैसा बहुत है तो भी नीट इज इंपॉर्टेंट, क्योंकि तुम्हारा कॉन्फिडेंस बेटा, जब आप कॉलेज में जाते हो ना, when I went into the IIT, एक अलग कॉन्फिडेंस था यार बेटा। और तुमको पता है ना, ये जो ये ये सलाम साहब सलाम साहब दुनिया मेरे को किया करती थी, हाँ I was a government officer, और सब छोड़ के यहाँ पे Unacademy पे आके तुमको एक Physics टॉपिक पढ़ाना है, इलेवन ट्वेल्थ को बच्चों को पढ़ाना, this is the confidence of IIT and this is the confidence you guys need when you will like you will go into the job phase of your life. और वो कहां से आएगा बेटा? When you will get into an amazing college. और वो कहां से आएगा बेटा? जब आप नीट 2021 क्लियर करोगे।
कुछ लोग कह रहे हैं क्या सर मतलब आज के दिन में भी आज तो कुछ अच्छा सा बोल दो, मतलब ज्ञान देने लग गए नीट 2021, नीट 2021। देखो बेटा, that is the reality, that is the reality, उससे अपन भाग नहीं सकते हैं। सीधी सी बात बता रहा हूं बेटा, इससे अपन भाग नहीं सकते हैं। हमें नीट निकालना है तो नीट निकालना है, चाहे आज वो Diwali हो चाहे वो दशहरा हो। हाँ, लेकिन एक चीज मैं अपनी पूरे के प्रिपरेशन के टाइम में मैंने किया है, I don't know तुम करोगे, करते हो नहीं करते हो, ऑलवेज टेक, ये चीज मैंने तुमको बोला था, हर 8-10 दिन पर एक दिन का ब्रेक, पूरे दिन का ब्रेक नहीं, 2-3 घंटे 4 घंटे, मतलब 2-3 घंटे से ज्यादा मत पढ़ो एक पर्टिकुलर दिन पे, हर 8-10 दिन बाद ऐसा दिन आना चाहिए। आज उन्हीं में से एक दिन है, आज पूरा भी दिन नहीं पढ़ोगे तो काम चल जाएगा। So this is like, this is like Diwali. Diwali is very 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 good festival. मजा आता है बचपन से हम लोग, मतलब मेरी बात करूं मैं अपनी, तो पटाखे फोड़ा करते थे, ठीक है, एकदम मस्त पटाखे फोड़ रहे हैं, खूब पूरे मोहल्ले वाले एक साथ मिलके पटाखे फोड़ रहे हैं, रात को मतलब 12-1 बजे तक सो रहे हैं, तो मतलब मजा आता है यार Diwali के दिन। सो एंजॉय योरसेल्फ, पूरा का पूरा एंजॉय करो, अपनी फैमिली को टाइम दो, अपने मम्मी पापा को टाइम दो, अपने भाई बहन को टाइम दो, अपने दादा दादी को टाइम दो, जो भी है घर में आपका गार्जियन उसको टाइम दो आज के दिन, उसको टाइम दो और उनसे खुशियां लो और खुशियां दो बेटा। क्योंकि ना जब आपका मेंटली आप स्ट्रांग होते हो ना तो आपको पढ़ने में मजा आता है। जब आप मेंटली ही स्ट्रांग नहीं होते हो ना बेटा तो आपको पढ़ने में मजा नहीं आता है। सो, ऐसा नहीं है कि आज भी आप पढ़ते रह जाओ, पढ़ते रह जाओ, पढ़ते जाओ, नहीं यार, I will never suggest this कि आज एकदम आप पढ़ते रह जाओ। If you ask me I will say 2 घंटा पढ़ लेना, 2 घंटा पढ़ लेना, ठीक है, लेकिन शाम होगी, शाम से एंजॉय करो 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 और पूरा मस्त आज एंजॉय करो। और कल सुबह एक अलग दिमाग से उठो, एकदम फ्रेश होके उठो और कल से फिर से लग जाओ अपनी नीट 2021 की प्रिपरेशन में। कुछ लोग बोर्ड्स वाले हैं, बोर्ड्स के प्रिपरेशन में लग जाओ, जिस चीज के लिए भी पढ़ाई कर रहे हो उस चीज के प्रिपरेशन में अच्छे से लग जाओ कल से। बट आज it's your day, it's light वाला डे, तो एंजॉय करो आज के दिन को एक वेरी पॉजिटिव मैनर। अब एक चीज और है, एक चीज और, अरे ये क्या हो गया, ठीक है, कुछ कुछ होता रहता है, ठीक है। In a very positive manner उन हर चीजों को बोलते हैं ना, आज जो, अ, Diwali, दशहरा, ये सब मतलब एक ही मैं मानता हूं, ठीक है। ये एक्चुअली क्या है, अच्छाई की बुराई पर जीत है। सो it should be, अगर तुम बात करो तुम तो सब अच्छे हो, ठीक है, हर इंसान को हर आदमी अच्छा लग, मतलब अपने आप को सबको ही अच्छा ही लगता है डेफिनेटली, ठीक है। तो तुम्हारे लिए तुम्हारे अंदर की जो बुराइयां हैं उनको हटाना है और अच्छाइयां लाना। सर ये तो बात सब बोलते हैं, सही बात है, सब बोलते हैं ये बात, और बोलना बड़ा आसान होता है, करना बहुत टफ होता है। फ्रैंकली स्पीकिंग बोलना बहुत आसान होता है, करना बहुत टफ होता है। बट बेटा if you want to success, if you want to get success in your life, you have to do this. अब it's completely on छोटी छोटी चीजें बेटा, छोटी छोटी चीजें जो आपसे शायद अच्छे से नहीं हो रही हैं, छोटी छोटी चीजें जिनके वजह से आप परेशान हो रहे हो, उन चीजों को छोड़ना स्टार्ट करो और धीरे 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 अच्छी चीजों को अडॉप्ट करना स्टार्ट करो। जैसे बीइंग अ नीट 2021 एस्पिरेंट, तुम्हारे अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आनी चाहिए? तुम यूट्यूब पे क्लासेस देखते हो, राइट? यूट्यूब पे तुम क्लासेस देखते हो, Ankit Sir का क्लास आया, देखा, सबका Physics केमिस्ट्री बायोलॉजी सब कुछ कर रहे हो, बट यूट्यूब पे तुम एक घंटा एक्स्ट्रा फालतू का भी वीडियो देख ले जाते हो। कभी नहीं करना है बेटा वो। वो चीज आज प्रॉमिस करोगे, छोड़ोगे। प्रॉमिस करो, सबके सब कमेंट बॉक्स में लिखोगे, सबके सब कमेंट बॉक्स में लिखोगे yes sir I promise, yes sir. Try करते हैं ना बेटा, ट्राई करते हैं, देखते हैं, ट्राई करते हैं क्या होगा। एक बार ट्राई करने में क्या जाता है, ठीक है, एक बार ट्राई करने में क्या जाता है। So do something good, do something good for the society, for yourself, ठीक है। तो this is very very important, ठीक है। और आज का दिन अगेन मैं मतलब ज्यादा लंबा नहीं ले जाना चाहता हूं, ठीक है। It's not a class basically, it was just for a message. So ज्यादा लंबा जाए बिना I just want to tell you that enjoy करो आज का दिन, बी वेरी पॉजिटिव। आज पॉजिटिव रहो, कल भी पॉजिटिव रहना है और अपने को टिल नीट का एग्जाम पॉजिटिव रहना है, रिजल्ट भी पॉजिटिव ही आएगा, ठीक है। कोरोना पॉजिटिव की बात नहीं हो रही है यहाँ पर, यहाँ पर अपनी मेंटालिटी के पॉजिटिव की हो रही है। कोरोना से थोड़ा दूर रहो, पटाखे कम फोड़ो डेफिनेटली। अब तुम बोलोगे सर आपने अपने समय में तो खूब पटाखे फोड़े होंगे, आज आप मना कर रहे हो। सही बात है, फ्रैंकली स्पीकिंग एकदम I will not deny this कि मैं बहुत पटाखे फोड़ता था, बट ए नाइन टेंथ में आने के बाद से एक बैग में बड़ा सीरियस हो गया, तो छोटे पे मैं बहुत फोड़ता था, फिर इन्वायरमेंट और एनवायरनमेंट का दिमाग में आने लग गया and then I left everything, like ये सब पटाखे छोड़ना एंड एवरीथिंग छोड़ दिया, ठीक है। हालांकि मेरी छोटी बहन है, वो अभी भी पटाखे फोड़ती है और वो काफ़ी बड़ी हो चुकी है, फिर भी अभी भी पटाखे फोड़ती है, I don't know, ठीक है। But we can not do that, we can not, मतलब उसको मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ, ठीक है, ऐसा सीन है, ठीक है। हाँ, तो the thing is, the thing is बेटा, the thing is that कि थोड़ा सा एनवायरनमेंट के बारे में सोचना, थोड़ा सेफ रहना, सबसे पहले एनवायरनमेंट के बारे में सोचो, दूसरा अपने आप को सेफ रखो, पटाखे फोड़ते वक्त ध्यान रखना, ठीक है, पटाखे फोड़ते वक्त ध्यान रखना, थोड़ा दूर रहना, घर वालों को थोड़ा दूर रखना, और ऐसा ना हो कि पटाखे फोड़ने के दौरान मोहल्ले वाले आ गए और उनके करीब तुम चले गए, जिससे आपको किसी भी तरह से कोरोना का भी कोई प्रॉब्लम हो सके। तो अपने आप को सेफ रखो बेटा, एनवायरनमेंट को सेफ रखो, अपनी फैमिली को सेफ रखो, because this is very important. आज के डेट में आपका एक दिन का बीमार पड़ना, आज के डेट में आपका एक दिन का बीमार पड़ना या इंजर्ड होना, लाइक मत पूछो यार, बहुत हार्म कर सकता है तुमको। So don't do that, don't do that. एकदम सतर्क रहें, कहते हैं ना सतर्क रहें और क्या रहें I don't know, ठीक है, सतर्क रहिए, ठीक है, और अच्छे से रहिए, एकदम एंजॉय करिए आज का दिन। And again happy Diwali from my side. Bye बेटा, बाय बाय। हाँ सुनो सुनो सुनो, यस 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 यस, ठीक है, हाँ मतलब सर बाय करने के बाद बुला लिया। हाँ। सुनो, आ, अपनी क्लास चल रही है रोटेशन की रेगुलर, साढ़े दस बजे ही क्लास चलती है रोटेशन की, ठीक है। रोटेशन को तुम लोगों ने अभी तक तो बहुत एंजॉय किया हुआ है रोटेशन, क्योंकि मैंने बहुत अमेजिंग बना दिया है, दुनिया को टफ लगता होगा, अपन बड़ा ईजी बना दिया है। तो रोटेशन की क्लास कल से फिर से कंटिन्यू हो जाएगी साढ़े दस बजे से, फिर से आप लोगों को क्लास, सॉरी मंडे से आप लोगों को फिर से साढ़े दस बजे एग्जैक्टली क्लास मिल जाएगी आप लोगों को रोटेशन की। तो ये चेन पूरा आगे चलता रहेगा। हम लोग रोटेशन बाई ट्वेंटियथ ऑफ और नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ ऑफ दिस नवंबर हम लोग कंप्लीट कर देंगे। चलो बेटा सेफ रहना अच्छे से, ठीक है? एंजॉय करो एकदम मस्ती से, आज एंजॉय करो, आज एकदम अपना दिमाग फ्रेश कर लो, ठीक है? चलो बाय बेटा, बाय बाय।